असल में जिन्दगी की चाल वही समझता है जो सफर में धूल को गुलाल समझता है क्योंकि जो कभी संघर्ष से परिचित नहीं होता वो जिन्दगी में कहीं भी चर्चित नहीं होता आदर्निय श्री श्री गोपाल जी दर्गड श्री महेश स्यवा समीती का ये सफर अब गोरव शिकर की यात्रा पर था तब संस्ता की कमान संबाली आदर्निय श्री श्री गोपाल जी दर्गड ने एक तरफ जहाँ पूर्व अध्यक्षो द्वारा कमाया गया भवन का वेभव आपको विरासत में विला तो वहीं दूसरी तरफ इसकी गरिमा को बनाए रखने वह उसे ओर उचाईयां देने का काम आपके कंदे पर था पर जब जिम्मेदारियां बड़ी होती है तब ही एतियासिक कहानिया गड़ी होती है आपने समय के बदलाव को भापते हुए भवन नवीनी करण और आदूनी करण पर पूर्जोर काम किया स्मर्णिका के माध्यम से धन राशी एकत्रित करके आपने भवन नवीनी करण के कार आने का श्रे भी आपको जाता है। इसके लिए आपने कुछ नए नियम बनाए वा कुछ को सरल रूप से पुनह लिपी बद किया। सामाजिक आयोजनों में अधिक से अधिक समाज बंदूओं की सहभागिता हो। इसके लिए आपके कारिकाल में अठक परियास किये गए। और उन परियासों का फल आपको समाज बंदूओं की हर कारिकरम में बढ़ती उपस्तिति के रूप में मिला। ये आपके ही कारिकाल की देन है कि काफी समय से विलंबित चल रही धारा असी जी को सरकार का अनुमोदन मिला। ऐसी कही आपके द्वारा शुरू की गई समाज उपयोगी कोशिशों ने समाज उत्थान की दिशा में सरहानिये काम किया है। स्वन जयनती महत्सव पर महेश सेवा समीती का मंच प्रणाम करता है आपके सेवा भावी स्वभाव को जिसकी परिपाटी पर चल कर आज हम ये खुशियां बिचा रही है। आधरनिये श्री श्री गोपाल जिदरगड़।